हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोग को अपने इस वीडियो में बताने वाला हूं कि सेंधा नमक हमारे लिए कितना उपयोगी होता है और ये भी अंतर बताऊंगा कि सफ़ेद नमक, समुद्री नमक जो पैकेट में पैक होकर के आता है, जिसे सभी लोग खाते हैं, उस नमक में और सेंधा नमक में कितना अंतर है। क्या हमें सफ़ेद नमक खाना चाहिए कि नहीं? दोस्तों, चलिए सबसे पहले आपको मैं सफ़ेद नमक के बारे में बता दूं कि सफ़ेद नमक होता क्या है। दोस्तों, सफ़ेद नमक यह समुद्री नमक होता है, जिसे हम सफ़ेद नमक कहते हैं। बहुत सी कंपनियां पैकिंग करके देती हैं, सारे दुकानों पे यही सारे लोग खाते हैं। जिसका रासायनिक सूत्र होता है NaCl, जिसे हम सोडियम क्लोराइड भी कहते हैं। दोस्तों, सोडियम क्लोराइड का कार्य हमारे शरीर में क्या होता है मैं बता रहा हूँ आपको। सोडियम क्लोराइड हमारे शरीर में टॉक्सिन को, विषैले पदार्थों को जमा करके रखता है, उसे जमा देता है, आसानी से बाहर नहीं आने देता है, जिससे हमारे शरीर में अनेकों प्रकार की प्रॉब्लम, समस्याएं खड़ी होने लगती हैं। जब कोई हम हार्ड वर्क करते हैं, दौड़ते हैं या एक्सरसाइज करते हैं, तब पसीने के साथ ये सोडियम हमारा टॉक्सिन जो होता है बाहर आता है, नहीं तो हमारे शरीर में जमा होता है और अनेकों प्रकार की समस्याएं खड़ा करता है। हमारे शरीर में सोडियम क्लोराइड की मात्रा अधिक होने से बीपी हाई होने लगती है, हार्ट अटैक की समस्याएं, ब्लॉकेज की समस्याएं बनने लगती हैं। दोस्तों, सोडियम क्लोराइड हमारे लिए बहुत ही नुकसानदेह होता है। चलिए मैं आप लोग को बता देता हूँ सेंधा नमक के बारे में। सेंधा नमक को हम रॉक साल्ट भी कहते हैं। यह प्रकृति नमक होता है, यह कुदरती नमक होता है, यह प्रकृति की देन होती है। यह हिमालय, सिंध, लाहौर के पहाड़ों, चट्टानों में पाया जाता है। यह कृत्रिम नमक होता है। दोस्तों, सबसे ज़्यादा यह लाहौर में सेंधा नमक पाया जाता है, जो कि इस समय पाकिस्तान में चला गया है और अब इसको लाहौरी नमक भी कहते हैं। दोस्तों, बंटवारे से पहले यह हमारे भारत में ही पाया जाता था। अब जो चूँकि जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान का बंटवारा हुआ तो यह हिस्सा जो है पाकिस्तान में चला गया। यह लाहौर जो है पाकिस्तान में है। सबसे ज़्यादा सेंधा नमक लाहौर में पाया जाता है, इसलिए इसे लाहौरी नमक भी कहते हैं।
दोस्तों, आज़ादी से पहले जब हमारा भारत आज़ाद नहीं हुआ था, अंग्रेज़ों के आने से पहले या उस समय हमारे जो बुज़ुर्ग थे, पूर्वज थे, वे अपने घरों में बोरियों में भर कर के, मिट्टी के बर्तनों में, मटकी मटकों में भर कर के रखते थे। दोस्तों, इसको खाने से वे लोग बहुत मजबूत रहते थे, इम्यूनिटी पावर बहुत स्ट्रांग होती थी, जल्दी बीमार नहीं होते थे। जब अंग्रेज़ हमारे देश में हुकूमत करने आए तो उन्होंने देखा कि यहाँ के लोग जल्दी बीमार नहीं होते हैं, बहुत मजबूत होते हैं, बहुत शक्तिशाली होते हैं। तो उन्होंने यह राज जाना कि ये लोग सेंधा नमक का प्रयोग करते हैं। तब उन्होंने अपनी कूटनीति चलाई। उन्होंने कहा कि यह नमक अच्छा नहीं होता है, सफ़ेद नमक का प्रयोग करें, क्योंकि वो सब जानते थे कि सफ़ेद नमक खाने से शरीर कमज़ोर होगी, इम्यूनिटी पावर घटेगी और जल्दी से लोग बीमार होंगे। तब उन्होंने कहा, हिंदुस्तानी जितने भी लोग थे, हमारे देशवासी जितने भी थे, उनसे अंग्रेज़ों ने कहा कि सेंधा नमक खाने से जो है बीमारियां पैदा होती है, इससे घेंघा रोग होता है और ये जो आयोडीन नमक नमक होता है, समुद्री नमक होता है, इसमें आयोडीन पाया जाता है, इसको खाने से घेंघा रोग नहीं होता है। लोगों के दिमाग में एक भ्रांतियां फैला दी और बोरियों का जो है नमक मंगाने लगे, सफ़ेद नमक, समुद्री नमक, और धीरे धीरे जो है ये सेंधा नमक का निर्यात कम कर दिए, जिससे कि है लोगों को सफ़ेद नमक ही मिल पाता था और सेंधा नमक नहीं मिल पाता था। लोग जो है धीरे धीरे आदत बना लिए सफ़ेद नमक खाने की और धीरे धीरे लोग भूलते गए। आज हमारे इस समय भी लोग सफ़ेद नमक को ही जानते हैं कि सिर्फ खाया जाता है, सेंधा नमक को कोई नहीं जानता है। बहुत से लोग सिर्फ जो है व्रत में, त्योहारों में ही इसका उपयोग करते हैं, बाकी सब लोग जो है सफ़ेद नमक का ही उपयोग करते हैं। दोस्तों, सेंधा नमक को बता दें कि यह अमृत के समान होता है और ये सेंधा नमक खाने से हमें बहुत ही फायदे होते हैं शरीर में। सबसे पहले मैं इसका रासायनिक नाम आप लोग को बता दूं। इसका रासायनिक नाम होता है पोटेशियम क्लोराइड। दोस्तों, पोटेशियम क्लोराइड का कार्य ही होता है कि हमारे शरीर से टॉक्सिन को बाहर निकालता है, जहरीले पदार्थ को बाहर निकालता है, हमारे शरीर को साफ सुथरा रखता है। सेंधा नमक में लगभग जो है चौरानवे पोषक तत्व माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। इतने पोषक तत्व हमारे शरीर में अगर कहीं बाहर से अगर हम लाएं या कुछ खाएं तो इतने पोषक तत्व माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के लिए लगभग एक लाख रुपया अगर हम खर्च करते हैं तो हमको मिलता है। लेकिन दोस्तों, अगर हम सिर्फ सेंधा नमक का उपयोग करते हैं तो ये हमें फ्री में मिलता है।
94 पोषक तत्व जो है हमें फ्री में मिल जाते हैं। इतने पोषक तत्व आपको स्वस्थ रखने के लिए काफ़ी होता है। इतना ही नहीं दोस्तों, इतने पोषक तत्व आपको लगभग 130 बीमारियों से भी बचाता है। इसमें से तो 22 पोषक तत्व ऐसे होते हैं जो कि आपके शरीर को बिल्कुल स्वस्थ रखते हैं और प्रोटेक्ट करते हैं। सेंधा नमक मुख में मुख्य रूप से पाए जाने वाले तत्व हैं जैसे कि आयोडीन है, लिथियम है, मैग्नीशियम है, लोहा है, जस्ता है, मिनरल है, सोडियम फास्फोरस है, पोटेशियम है, सोडियम क्लोराइड है। दोस्तों इतने पोषक तत्व, इसके अलावा और कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में सबसे इम्पोर्टेंट ये पोषक तत्व हैं। इस नमक को खाकर आप चाहें तो पूरे दिन उपवास रख सकते हैं, आपके शरीर में किसी प्रकार कमजोरी या थकान नहीं होने देता है। इसके अलावा दोस्तों इसमें चौरासी प्रकार के मिनरल्स पाए जाते हैं। यह हमारे शरीर के हड्डियों को मजबूत रखता है। दोस्तों ऑस्टियोआर्थराइटिस से बचा हड्डियां मजबूत रखता है, जोड़ों में दर्द नहीं होने देता है। अगर कहीं हमारे शरीर में जोड़ों में सूजन है तो उसको भी कम कर देता है। यहाँ तक कि मसल्स पेन में भी बहुत रिलैक्स करता है। यह हमारे शरीर में श्वसन तंत्रिका को और साइनोसिस को भी सही करता है। यह हंड्रेड परसेंट डिटॉक्सीफायर होता है दोस्तों। हमारे शरीर में टॉक्सिन को बाहर निकाल देता है। कहीं भी टॉक्सिन हो, चाहे हमारे लीवर में हो, चाहे हमारे स्किन में, चाहे ब्लड में हो, वह आ, फिल्टर करके बाहर निकाल देता है। इसको खाने के बाद अच्छी नींद भी आती है। अगर आप बीपी, अगर आपकी बीपी लो है तो आधा चम्मच एक गिलास पानी में घोल के पी लीजिए, आपकी बीपी मेंटेनेंस हो जाएगी। अगर आपकी बीपी हाई है तो नहाने के पानी में दो से ढाई चम्मच घोल करके नहाएं, आपका बीपी बढ़ेगा नहीं और धीरे-धीरे कुछ दिनों में यह कंट्रोल हो जाता है। दोस्तों गर्भावस्था में इसका सेवन करने से महिलाओं को कमजोरी नहीं होती है, थकान नहीं होती है। इसके अलावा मर्द इसका प्रयोग करते हैं तो उनकी मर्दानी जो ताकत होती है बनी रहती है, नपुंसकता नहीं आने देता। अगर कभी आपको कमजोरी की वजह से चक्कर आ रहा हो तो एक गिलास घोल बना करके पी लीजिए, दस मिनट में आपका थकान बिल्कुल दूर हो जाएगा और चक्कर आना भी बंद हो जाएगा। यह किडनी की समस्या से भी हमको पूरी तरह से बचाता है। डिप्रेशन अगर हमें है, किसी प्रकार का तनाव है तो यह तनाव मुक्त रखता है, डिप्रेशन में नहीं आने देता है।
दोस्तों, हमारे लीवर के लिए तो एक तरह से अमृत है। यह पाचन क्रिया सही रखता है, भूख को भी बढ़ाता है और हमारे भोजन को भी पचाता है आसानी से। पीलिया में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। अगर कोई हार्ड भोजन करना है तो खाने से पहले कुछ सेंधा नमक और थोड़ा सा अदरक मुंह में लेकर चबा करके खा लीजिए और एक गिलास पानी पी करके इसके बाद कुछ भी खाइए, वह भोजन आसानी से पच जाता है। पेट में बदहजमी नहीं होने देता है। अगर पेट में गैस बनी हुई है तो ख़त्म कर देता है। पेट फूला फूला हो तो भी ख़त्म कर देता है। अगर आपके पेट में मरोड़ है तो एक गिलास गुनगुना पानी में एक चम्मच घोल करके पी लीजिए, यह तुरंत आपको आराम कर देता है। दोस्तों, थोड़ा सा ही सेंधा नमक लेकर चेहरे पे अगर हल्के से आ, मसाज करें तो चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती है और चेहरे का ग्लो बढ़ जाता है। इतना ही नहीं दोस्तों, नहाने के पानी में अगर डेली जो है इसको एक चम्मच डाल करके नहाएं तो शरीर जो है बिल्कुल चिकना हो जाता है, गोरा हो जाता है और मुलायम कर देता है। दोस्तों, एक चीज़ मैं आप लोग को निर्देश दूंगा कि जो मार्केट में सफ़ेद नमक प्लास्टिक के थैले में भर करके आता है तो कंपनियां उसको इस तरह से नहीं भेजती हैं, उसमें एक केमिकल मिलाती है कंपनी ताकि वह नमक गले न। जो नमक मिलाती है उसका नाम है एल्यूमिनियम सिलिकेट और पोटेशियम आयोडेट। दोस्तों, यह बहुत ही खतरनाक केमिकल होता है, शरीर के बाहर आसानी से निकलता नहीं है क्योंकि यह बहुत ही हैवी होता है जिसे हमारी किडनी फिल्टर नहीं कर पाती। दोस्तों, कंपनियां इसलिए इसको मिलाती हैं ताकि जो नमक पैक करके देती हैं वो गले न, क्योंकि अगर समुद्र का नमक खड़ा लाएंगे, उसको खुला रख देंगे तो वो गल जाता है धीरे धीरे, लेकिन यह केमिकल मिला कर देते हैं कि हमारा नमक जो है गले न। यह जो है केमिकल बहुत ही खतरनाक होता है हमारे शरीर के लिए। तो दोस्तों, ना आप लोग से कहेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि सफ़ेद नमक और समुद्री नमक जो होता है इससे बचें और पैकेट का जो आता है सफ़ेद नमक उसका अवॉइड करें और सेंधा नमक का प्रयोग करें। आपको कोई रोग नहीं होगा, ना ही आपके शरीर में किसी मिनरल्स या किसी तत्व की कमी होगी। तो दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा लोग को शेयर करें ताकि लोग सेंधा नमक का प्रयोग करें। हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।